आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Interfascicular cambium and cork cambium are formed due to cell division, cell differentiation, cell dedifferentiation और redifferentiation. Interfascicular, interfascicular cambium and cork cambium are formed due to, इनमें से किसकी वजह से बनते हैं? तो ये दोनों होते क्या हैं? तो देखो interfascicular cambium is very easy. जैसे दो वैस्कुलर बंडल्स होते हैं, जब इनमें सेकेंडरी ग्रोथ होने लगती है तो क्या होता है, धीरे धीरे करके ये कनेक्ट करते हैं, बेल्ट बनाते हैं सभी के सभी वैस्कुलर cambium कैम्बियम्स के थ्रू, इंट्रा इंट्राफेसिकुलर cambium के थ्रू इंटरफेसिकुलर cambium बनते हैं। इसको हम बोलते हैं inter interfascicular cambium. Cork cambium क्या होती है? अब देखो cork cambium होती है जो कि हेल्प करती है किसी भी प्लांट को गर्थ इंक्रीज करने में। स्टेम जो इंक्रीज करती है ऐसे करके, विड्थ जो इसकी इंक्रीज करती है इसको बोलते हैं गर्थ। किसी भी ट्री की गर्थ इंक्रीज करने में हेल्प करती है cork cambium. होता क्या है कि कॉर्टेक्स की जो लेयर होती है, कॉर्टेक्स की लेयर एंड एपिडर्मिस की लेयर के बीच में अगेन लेयर बनने लगती है। ये लेयर बनती है cork cambium की वजह से, इसको हम बोलते हैं phellogen layer, phellogen layer. And ये बनती है cork cambium के डिवीजन की वजह से, जो कॉर्टेक्स एंड एपिडर्मिस के बीच में जो लेयर बनती है। cork cambium में यूजुअली पैरेन्काइमेटिक सेल्स प्रेजेंट होती है, पैरेन्काइमा की सेल्स प्रेजेंट होती है। अब होता क्या है, ये बनती कैसे है? तो ये बनती है by the help of cell dedifferentiation. पहले तो एक एक करके देखते हैं कि डेफिनेशन क्या होती है। सेल डिवीजन तो हम सभी को पता है, जब एक सेल से दो डॉटर सेल बनती है या चार डॉटर सेल करती है, एक सेल से सेल डिवाइड करती है, उसको हम बोलते हैं सेल डिवीजन। सेल डिफरेंशिएशन, अब यहाँ पर ये जो डॉटर सेल बनी है ये मैच्योर हो जाती है, मैच्योर होकर के कोई अपना स्पेसिफिक फंक्शन परफॉर्म करती है, तो इसको हम बोलते हैं सेल डिफरेंशिएशन। अब सेल डी डिफरेंशिएशन क्या होता है? देखो मैच्योर सेल्स का, हम मैच्योर क्यों बोलते हैं? मैच्योर सेल्स का एक कैरेक्टरिस्टिक होता है कि ये अपनी डिवीजन की एबिलिटी को खो देते हैं। मतलब अगर सेल एक बार मैच्योर हो गई तो वो दोबारा डिवाइड नहीं कर सकती। बट अगर by some chance, by some reason mature cells दोबारा डिवाइड करने लगे तो उस प्रोसेस को हम बोलते हैं सेल डी डिफरेंशिएशन। इसलिए इसका नाम डी का मतलब क्या होता है, दोबारा एंड डिफरेंशिएशन, कि ये दोबारा डिफरेंशिएट कर रहा है।
दोबारा डिफ्रेंशिएट करने के बाद जब ये सेल अगेन मैच्योर हो जाएगी तो मैच्योर होने के बाद हम इसको बोलते हैं रीडिफ्रेंसिएशन। तो ये होती है इन चारों की डेफिनेशन। अब देखो होता है क्या कि कॉर्टेक्स पहले से एक टाइप ऑफ सेल है, मतलब ये एक टाइप ऑफ मैच्योर सेल होती है। इस मैच्योर सेल ने दोबारा एबिलिटी ली डिवाइड करने की, डिवाइड किया एंड then बनाया cork cambium. Cork cambium further बनाता है फेलोजन। तो इसलिए इस प्रोसेस को हम बोलेंगे सेल डी डिफ्रेंसिएशन, कि सेल डी डिफ्रेंसिएशन की वजह से यहाँ पर भी सेम ये होता है कि सेल का डी डिफ्रेंसिएशन हो जाता है एंड उस वजह से Interfascicular cambium बनती है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option 3, cell D differentiation.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।